जय हिंद दोस्तों, कैसे आप लोग? आज आप लोग काफी महत्वपूर्ण अध्याय पढ़ने जा रहे हैं, प्रमुख पुस्तकें और लेखक। और ये क्लास आपके लिए बिल्कुल निःशुल्क राष्ट्रहित में शिक्षा है, क्योंकि आज आपकी जो क्लास है यहाँ पे शिक्षक भर्ती परीक्षा में दो प्रश्न आते हैं और विविध का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जिसमें प्रमुख पुस्तकें और रचनाएं। कभी पुस्तक देता है रचना पुस्तक, कभी रचना देकर पुस्तक पूछता है। अगर आप एक सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं, इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, कॉपी कलम लेकर बैठिएगा और साथ ही साथ आपने नोट डाउन करते चलिएगा ताकि एक बेहतर नोट्स आपके लिए तैयार हो जाए। ये क्लास प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे E-Learning with Durgesh पर लाइव चलती है, तो जुड़िएगा, सभी साथियों को शेयर करिएगा, क्योंकि ये शिक्षा देश हित में, राष्ट्र हित में पूरी तरह से निःशुल्क है। हम आगे बढ़ रहे हैं, आपके सामने पहला डिस्प्ले पे प्रश्न दिख रहा है। ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन आपके सिलेक्शन के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। जस्ट फॉर लाइफ इस पुस्तक का रचयिता कौन है? जो भी वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताएं। जो भी साथी वीडियो को लाइव देख रहे हैं उनके सामने डिस्प्ले पर पहला प्रश्न है, जस्ट फॉर लाइफ पुस्तक के रचयिता कौन है? एक ऐसी सीरीज जो आपके लिए नौकरी दिलाने के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। जस्ट फॉर लाइफ पुस्तक का रचयिता, फटाफट कमेंट करके बताइए कौन है। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करिए। देखिए जस्ट फॉर लाइफ की बात करें तो एमिले जोला है। कौन है? Emile Zola is right answer. यह एक फ्रांस के उपन्यासकार एवं पत्रकार है। एमिले जोला द्वारा रचित है। ये क्या है? फ्रांस के पत्रकार थे, फ्रांस के उपन्यासकार थे। ये काफी प्रसिद्ध है, जो आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। दो नंबर यहां से पक्के हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत के पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम किस पुस्तक के लेखक? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर आप एक सरकारी शिक्षक बनना चाहते होंगे तो यह प्रश्न आपके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो फटाफट कमेंट करके जवाब दीजिएगा। जितने लोग सरकारी शिक्षक बनना चाहते हो सभी जवाब देंगे, वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। एपीजे अब्दुल कलाम की सबसे प्रसिद्ध पुस्तक कौन है? इसमें से दिए गए ऑप्शन में से क्या होगा, फटाफट बताइए। देखिए एक एक करके हम लोग इस प्रश्न पे जवाब देंगे। जी हाँ, जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं कह रहे हैं इसमें से कोई नहीं है, तो गलत हो गया पहला। ठीक, देखिए एक प्रश्न है, the algebra of infinite justice, ये है आपका अरुंधति राय की। ये पुस्तक अगर पूछ दिया जाए तो यह है आपकी अरुंधति राय की पुस्तक है। इसका मतलब ये भी विकल्प गलत, ये भी गलत। Wings of fire and ignite mind, four fire dead fire, क्या होगा? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए यहां पर इस प्रश्न का उपयुक्त विकल्प सभी ने एकदम सही बताया। इस प्रश्न का राइट आंसर है the wings of fire and ignited minds is right answer. जी हां दोस्तों, एकदम सही जवाब आप लोगों ने बताया है इस प्रश्न का, क्योंकि आपको पुस्तकें एवं रचना से आपके पाठ्यक्रम में, आपके सिलेबस में है। प्राइमरी जूनियर का अगर आप तैयारी कर रहे हैं, शिक्षक भर्ती, सरकारी अध्यापक बनने के लिए, यह वीडियो आपके लिए रामबाण का काम करेगा। इस प्रश्न का उत्तर ए होगा। उन सभी साथियों का सही जवाब था जितने लोगों ने ए इस प्रश्न का जवाब दिया था। हम ये देखिए, the L algebra of infinite justice, ये अरुंधति राय की काफी महत्वपूर्ण पुस्तक है जो परीक्षाओं में बार बार पूछा जाता है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न एकदम यूनिक है, इंपॉर्टेंट है, जो परीक्षा में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। वो प्रश्न आपका है, दास कैपिटल के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, दास कैपिटल के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। जी हाँ, जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें। दास कैपिटल एकदम इंपॉर्टेंट है, एकदम रटा रटाया प्रश्न है, ये एकदम रट लीजिएगा, एक प्रश्न फिक्स आपकी परीक्षा में। शेयर करना आपका काम है, लाइक करना आपका काम है, मैं मेहनत से पढ़ाना मेरा काम है। देखिए कार्ल मार्क्स इसका राइट आंसर होगा। तो ये कार्ल मार्क्स की काफी प्रसिद्ध पुस्तक है और इसकी अगर ये देखा जाए ये कार्ल मार्क्स कब आई थी, तो ये 1867 में आई थी, 1867 में आई थी, काफी महत्वपूर्ण है ये, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, क्योंकि हमारा उद्देश्य आपका सिलेक्शन है, हमारा उद्देश्य आपको सरकारी नौकरी दिलाना है। क्या है, कार्ल मार्क्स की पुस्तक अठारह सौ सड़सठ में आई थी, दास कैपिटल, रट्टा मारिएगा, याद कर लीजिएगा अगर आपको सरकारी नौकरी करनी है तब। अगला प्रश्न आपके लिए, अगला प्रश्न आपके डिस्प्ले पर है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो और दास कैपिटल के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके जवाब दीजिएगा। सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके जवाब देंगे। देखिए यहां पर दो बातें हैं, दोनों बातें आपको स्पष्ट रूप से बतानी है। आपको पता हो गया कि सर दास कैपिटल जो रचना है ये किसकी है, ये कार्ल मार्क्स की है और कब है, अठारह सौ सड़सठ में है, ठीक है। लेकिन कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसके बारे में आपको बताना जरूर चाहूंगा। फ्रेडरिक इंजिल्स, यहां पे लिख लीजिएगा, जो आपको शायद ही किताबों मिल जाए, ठीक है। Friedrich Engels, Engels plus Karl Marx, plus Karl Marx, इन दोनों की संयुक्त रचना है। क्या है, इन दोनों की एक संयुक्त रचना है जो कब आई थी, 1848 में। लेकिन इस प्रश्न के विकल्प के आधार पर हम इस प्रश्न का उत्तर ए इसको रंगेंगे, ए इसको सही माना जाएगा। मतलब जो साथी अभी तक आप लोग ध्यान दीजिएगा, कार्ल मार्क्स क्या होगा, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो फ्रेडरिक इंजिल और कार्ल मार्क्स, ये दोनों की संयुक्त पुस्तक थी, दोनों की संयुक्त रचना थी, जबकि दास कैपिटल केवल केवल कार्ल मार्क्स की थी। ये किसकी थी, ये केवल केवल कार्ल मार्क्स की रचना थी, इसलिए ये दोनों इंपॉर्टेंट है। लेकिन परीक्षा के दृष्टिकोण से मैंने आपको बता दिया, मैंने व्याख्या करके बता दिया, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर ए इसका सही जवाब है, ए इस प्रश्न का राइट आंसर है। इसमें कार्ल मार्क्स ने क्या किया है, साम्यवादी विचारधाराओं को, समाजवादी विचारधाराओं को इसमें जन्म दिया है, इसलिए समाजवादी विचारधारा का जनक कार्ल मार्क्स को माना जाता है। एक प्रश्न यहां से और तैयार हो जाएगा कि समाजवादी जो विचारधारा है इसके जनक कार्ल मार्क्स माने जाते हैं।
मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने है, क्वेश्चन एंड आंसर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा, एकदम यूनिक प्रश्न है जो आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। जी हाँ, क्वेश्चन एंड आंसर इस पुस्तक का लेखक कौन है? अगर आप एक गवर्नमेंट अधिकारी बनना चाहते हैं, गवर्नमेंट शिक्षक बनना चाहते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय बनना चाहते हैं, तो ऐसे प्रश्न को आपको रटना पड़ेगा, क्योंकि ये प्रश्न अगर परीक्षा में आएगा, हाँ प्राइस को लिखकर आता है कि क्वेश्चन एंड, ध्यान दीजिएगा ऐसे प्रश्न कैसे आते हैं, क्वेश्चन एंड आंसर इस पुस्तक के लेखक कौन है, ऐसे ही आएगा। भैया बताइए, सभी लोग फटाफट कमेंट करें। एकदम हलवा प्रश्न है, एकदम हलवा है, साढ़े नौ बजे लाइव आ जाती है। विकास स्वरूप इसका राइट आंसर है, विकास स्वरूप इस प्रश्न का एकदम सही जवाब है। अब बताइए, इतने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं, यार लाइक कर दीजिएगा, पैसा नहीं लगेगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, आप लोग इतना तो कर सकते हैं। प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे एकदम निःशुल्क आपके लिए लाइव चलती है शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा। क्वेश्चन एंड आंसर किसकी है? विकास स्वरूप की एकदम महत्वपूर्ण पुस्तक है। आगे पढ़ेंगे, सलमान रुश्दी की पढ़ेंगे, तस्मीना नसरीन की पढ़ेंगे, अरविंद अड़गिया की पढ़ेंगे, सभी को आगे पढ़ेंगे हम। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। माय अनफॉरगेटेबल मेमोरीज किसकी आत्मकथा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। और हाँ, डेली क्लास के लिए फ्री क्लास और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करें, durgeshsir सर्च करके डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक होगी, लिंक से आप लोग जोड़ सकते हैं। फटाफट कमेंट करें सभी साथी, फटाफट कमेंट करें। विद्या माई कसम है, सभी लोग वीडियो को लाइक करने के बाद अपने सभी साथी मित्रों को शेयर जरूर करेंगे। माय अनफॉरगेटेबल मेमोरीज किसकी आत्मकथा है? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही यूनिक प्रश्न है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे सभी लोग प्रतिभा पाटिल को बता रहे हैं, प्रतिभा पाटिल, लेकिन प्रतिभा पाटिल सुई किरी ये दोनों गलत हैं। ममता बनर्जी का है और ये वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं, कहाँ की? पश्चिम बंगाल की। जी हाँ, किसकी आत्मकथा है? वेस्ट बंगाल की जो सीएम है उनकी ये आत्मकथा है। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम बंगाल की माय अनफॉरगेटेबल मेमोरीज ये ममता बनर्जी है जो वर्तमान समय में पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हैं। जी हाँ, इनकी काफी प्रसिद्ध कीर्ति है जो आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है, क्योंकि प्रायः आपने देखा होगा वहां पे भी आगे चुनाव भी है। इसीलिए मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न के लिए। शिक्षक भर्ती की विविध 50 नंबर की सीरीज में 2 नंबर पक्के। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रसिद्ध पुस्तक a better India a better world लेखक कौन है? बहुत ही यूनिक प्रश्न है। जी हाँ दोस्तों, यह जौनपुर जनपद से क्लास संचालित हो रही है और शिक्षक भर्ती के क्लास नोट्स या अन्य किसी भी सूचना के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। बाकी ये क्लासेज निःशुल्क हैं जौनपुर जनपद से, प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे। देखिए, a better India a better world बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अजीब अजीम प्रेमी, राजीव सिकरी, प्रेमा महाजन, एन आर नारायण मूर्ति। जी हाँ दोस्तों, a better India a better world ये एन आर नारायण मूर्ति इसका राइट आंसर है। जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर सी बताया है उन सभी के जवाब सही हैं।
ठीक है, ध्यान दीजिएगा, एन आर नारायण मूर्ति इसका राइट आंसर होगा। इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? शीश का सही जवाब होगा। ठीक, हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। A better India a better world, N R Narayan Murthy, रट्टा मार दीजिएगा, सिलेक्शन वाले प्रश्न है, आपको सरकारी नौकरी दिलाने वाले प्रश्न है। स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, ये किसकी पुस्तक है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसके पहले शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे, आपने देखा होगा दो अंकों के विविध में पुस्तकें और रचनाएं आते हैं। जी हाँ, जैसे जुड़ेंगे, जो भी साथी नए जुड़ते रहेंगे वो आ, लाल बटन को काला करने के बाद घंटा का बटन जरूर दबाएंगे। स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट किसने लिखी थी? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, काफी महत्वपूर्ण है। राजमोहन, अमृता प्रीतम, आर के करंजिया, कपिल देव, एकदम यूनिक प्रश्न है, छान छान के आपके लिए लाया गया है। गलत हो जाए लेकिन प्रश्न का जवाब जरूर दीजिएगा, क्योंकि जब आप परीक्षा हॉल में होंगे तो हर एक गलती को माफ नहीं किया जाएगा। लेकिन आज आपको गलत देकर सही जवाब जानना है। इसका उत्तर होगा कपिल देव, इसका राइट आंसर होगा। जी हाँ दोस्तों, कपिल देव पे ताला लगाते हैं। इस प्रश्न का उत्तर है कपिल देव पे ताला लगाते हैं। फिर हम आगे बढ़ेंगे। स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट किसकी रचना है? Kapil Dev is right answer. जी हाँ दोस्तों, ए पर जाएगा ताला, ए पर ताला लगाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ए इसका राइट आंसर है। हाँ, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा अपने सभी साथी मित्रों को। अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है यार, जितने लोग लाइव है उतने ग्रुपों में शेयर कर देंगे तो आपकी संख्या बढ़ जाएगी। अगर आपको लग रहा है सिलेक्शन वाली क्लास है तो ठीक है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। नवीनतम पुस्तक कुरुक्षेत्र टू कारगिल किसकी रचना है? बहुत ही यूनिक प्रश्न है। जी हाँ, कुरुक्षेत्र टू कारगिल किसकी रचना है? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे। देखिए, इसका पूरा नाम है Indian military thought Kurukshetra to Kargil and future perspectives. सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, जवाब देंगे। जी हाँ दोस्तों, देखिए इस पुस्तक का सभी साथी फटाफट करें, दस सेकंड आपके पास, दस सेकंड आपके पास, जवाब दीजिए, सभी साथी जवाब दीजिए। देखिए हाँ, brigadier Kuldeep Singh is a right answer. B पर ताला लगाया जाता है। हाँ, brigadier Kuldeep Singh, brigadier Kuldeep Singh is right answer. Kurukshetra to Kargil, इसका पूरा नाम है Indian military thought Kurukshetra to Kargil and future perspectives. ये पुस्तक के ब्रिगेडियर कुलदीप सिंह द्वारा रचित, इसे राइट आंसर, इस पे बी पे ताला लगाते हैं। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। यार आपकी संख्या इतनी कम है यार, आप लोग को भी थोड़ी सी आ, मदद करनी चाहिए, लेकिन आप मदद नहीं करना चाह रहे हैं। यार मदद करिए, लोगों तक पहुंचाइए, ये क्लास मैं आपके लिए लाया हूं। अगला प्रश्न है, पिछले दिनों great soul Mahatma Gandhi and his struggle with India नामक पुस्तक चर्चा में थी। उस पर गुजरात सहित कुछ भारतीय राज्यों में प्रतिबंध भी लगा दिया गया था। उस पुस्तक के लेखक कौन है? एकदम यूनिक प्रश्न है और आपने देखा होगा ये विवादित प्रश्न है जो परीक्षा में बार-बार पूछा जाता है। जी हाँ दोस्तों, great soul Mahatma Gandhi and his struggle with India एक प्रमुख पुस्तक है जो कुछ दिन पहले गुजरात में भारतीय राज्यों में प्रतिबंध लगा दिया गया था। इसके लेखक कौन है? जी हाँ, सभी साथी बताइएगा। देखिए इसके जो लेखक है वो एक विजेता है। कौन से विजेता है उनका नाम आप लोग बताइएगा। जोसेफ लेवीलैंड। क्या है? जी हाँ, आपने एकदम सही बताया। ये जोसेफ लेवीवेल्ड जो है ये पुलित्जर पुरस्कार विजेता भी हैं, इसलिए इस प्रश्न पर उत्तर ए पर ताला लगाते हैं। जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर ए बताया है उनके जवाब सही हैं, ए वाले राइट आंसर हैं। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ रहे हैं। आधे प्रश्न खत्म हो गए लेकिन आपकी संख्या बल नहीं बढ़ रही है। इसको पढ़ने के बाद आपको फिर कुछ तैयारी नहीं करनी पड़ेगी, विविध में आपके नंबर फिक्स हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, कौन सी पुस्तक अतीक रहमनी ने लिखी है? जी हाँ दोस्तों, अतीक रहीमी ने कौन सी पुस्तक लिखी है? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे, सभी साथी बताएंगे, बताइए। देखिए आप लोग सही सब जवाब गलत या सही जरूर दीजिएगा, क्योंकि आपका जवाब इस बात को तय करता है आप सिलेक्शन के कितनी नजदीक पहुंच रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि CTET के बाद, UPTET के बाद SUPERTET में आप नौकरी हासिल करें, तो भैया ऐसे प्रश्नों को बताना पड़ेगा। इसका होगा अर्थ एंड एसीज, इसका राइट आंसर होगा। जी हाँ, ये फ्रेंच अफगान फिल्म बनाने वाले फिल्म निर्माता हैं और इनकी प्रसिद्ध पुस्तक है earth and ashes is a right answer. A पर ताला लगाते हैं, इस प्रश्न का राइट आंसर है, इस प्रश्न का सही जवाब है। चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में से कौन सी पुस्तक कमला दास ने लिखी थी? फटाफट कमेंट करिएगा। डेली क्लास साढ़े नौ बजे चलती है, जिसका लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। टेलीग्राम पे durgeshsir सर्च करके E learning with Durgesh पर जुड़े रहिएगा। साथ ही साथ ये क्लास साढ़े नौ बजे Facebook page e learning with Durgesh, YouTube पर लाइव निःशुल्क चलती है। कौन सी पुस्तक कमला दास ने लिखी? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। ऐसे प्रश्न आपकी परीक्षाओं में बार बार आते हैं और वही प्रश्न की सीरीज लेकर आया हूं, इतना पढ़ लीजिएगा और आपके दो नंबर पक्के हो जाएंगे। देखिए, निम्न में से कौन सी पुस्तक कमला दास ने लिखी है? तो इसका उत्तर होगा, क्या होगा बताइए, कौन से विकल्प पे ताला लगाया जाए? फटाफट वीडियो को शेयर करिए, जितने भी नए पुराने मेंबर आ रहे हैं सभी साथियों को शेयर करें। देखिए, tonight this savage right is right answer, ये कमला दास की एक प्रसिद्ध पुस्तक है।
ये पुस्तक कमला दास ने किसके साथ मिलकर लिखी थी? तो प्रीतीश नंदी के साथ, प्लस लिख लीजिएगा ये भी प्रीतीश नंदी के साथ मिलकर लिखा था इन्होंने। जी हाँ, कमला दास प्रीतीश नंदी ने मिलकर टुनाइट दिस सैवेज राइट इस पुस्तक की रचना की थी। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? डी पर ताला लगाया जितने लोगों ने, उनका जवाब सही था। हम बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो क्या आप लोग भी साथ देंगे? आप भी चाहते हैं ये बेहतर सीरीज लोगों तक पहुंचे, तो आप भी मदद करिए, इतनी मदद करिए लोगों तक पहुंचाइए। बाकी मैं आपको ऐसी सीरीज प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे लाऊंगा जो पूरे यूट्यूब चैनल पर आपको नहीं मिलेगा, इस बात की गारंटी है। छने छनाए प्रश्न होंगे। मैजिक सीड पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा। मैजिक सीड्स पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके बताइएगा। सभी साथी फटाफट। देखिए अधूरा था, यह एक उपन्यास था और यह पुस्तक जो था यह क्या था? यह अधूरा था, इसे पूरा किया गया हाफ ए लाइफ के द्वारा। हाफ ए लाइफ, ध्यान दीजिएगा, ये एक अधूरी पुस्तक थी, इस पुस्तक को पूरा किया गया हाफ ए लाइफ को जोड़कर, मानी इसकी दो कृति है मैजिक सीड्स, उसके बाद हाफ ए लाइफ को बनाकर इस अधूरी कड़ी को पूरा किया गया। इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइए, क्योंकि इसकी दो कड़ियां थीं। सभी साथी बताएं कौन से विकल्प को ताला लगाया जाए। जी हाँ दोस्तों, अभी बताइए जितने लोग लाइव हैं उतने लोग लाइक नहीं किए हैं, मतलब हद है यार। देखिए V S Naipaul is right answer, D पर ताला लगाते हैं। जी हाँ दोस्तों, डी इसका राइट आंसर है। जी हाँ, निःशुल्क शिक्षा में आप लोग का स्वागत है और डी विकल्प को ताला लगाते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। जी हाँ, मैजिक सीड्स वी एस नायपाल की रचना थी, लेकिन आगे चलकर उन्होंने बची हुई हाफ ए लाइफ को पूरा करने के बाद, इस उपन्यास को लिखने के बाद इस कड़ी को पूरा किया था, इसलिए हो सकता है आपके लिए पूछा जा सके। वैसे झुम्पा लाहिड़ी इंपॉर्टेंट है, साइरस मिस्त्री है, विक्रम सेठी, सभी इंपॉर्टेंट है, लेकिन आगे इनके बारे में पढ़ेंगे। इसका उत्तर क्या होगा? डी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न आपके बीच आ रहा है। नो, देखिए यहां पे गलती करिए, परीक्षा हाल में नहीं करना है। देखिए ध्यान से देखिएगा, साढ़े नौ बजे अगर आपकी संख्या बेहतर रहेगी तो मैं आगे और बेहतर सीरीज लेकर आऊंगा। No full stamps in India पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करिएगा। No full stop in India, सभी लोग बताइए फटाफट कमेंट करके। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट गलत सही जरूर जवाब दीजिएगा। यार गलत हो जाएगा गोली थोड़ी ना मार देंगे, लेकिन हाँ परीक्षा हाल में गलती होगा तो आप चूक जाएंगे तो नौकरी आपके हाथ से जा सकती है। इसलिए मेरा निवेदन है बार बार कि आप प्रश्न का उत्तर जरूर दीजिए, कॉपी कलम लेकर बैठो, लिखते चलिएगा। इस वीडियो को एक बार नहीं कई बार देखिएगा। No full stop in India पुस्तक के लेखक कौन है?
बताइए फटाफट कमेंट करके। देखिए इस पुस्तक के लेखक की बात की जाए तो मार्क टुली हैं, जिन्होंने 1992 में इस पुस्तक की रचना की थी, पुस्तक को लिखा था। यह पुस्तक प्रकाशित कब हुई थी? 1992 में पुस्तक प्रकाशित हुई थी। ठीक है, क्या हुई थी? 1992 में हुई थी। No full stop in India is right answer. ये कब हुई थी? 1992 में प्रकाशित हुई थी मार्क टुली द्वारा। इज राइट आंसर है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके डिस्प्ले पर दिख रहा होगा। जी हाँ, a thing of beauty is a joy for ever, ये पंक्ति किसकी रचना है? जी हाँ दोस्तों, सभी साथियों को इस प्रश्न का जवाब देना है। सभी साथी जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे और दिए गए प्रश्न का जवाब देंगे। सभी साथी देखिए, एक कविता है, कविता का नाम क्या है ध्यान से देख लीजिएगा, हो सकता है ये आपके काम में आ जाए। देखिए इंडियन एक कविता है, ये क्या है? कविता है, ये पोयम है, ये कविता में लिया गया है, लेकिन इसके रचयिता कौन है, ये कहाँ से लिया गया है? तो इसका होगा जॉन कीट्स की है, जो प्रकाशित आगे चलकर 1818 में हुई थी। इसलिए अगर आपने इस प्रश्न को पहले कभी नहीं पढ़े हैं तभी आपके लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि हमें ऐसे प्रश्न नहीं पढ़ना है जो सरल हैं, जो बार-बार आपके आगे आते हैं। हमें ऐसे प्रश्नों को पढ़ना है जो आपकी निगाहों के सामने नहीं पढ़े हैं, जहां से आप बेहतर स्कोर कर सकते हैं। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? जॉन कीट्स से राइट आंसर होगा। हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। अब आपसे इतना निवेदन है कि आप संख्या बढ़ाइए, अगर आप चाहते हैं कि हम और बेहतर क्लास आपके लिए करें तब आपको इतनी मदद करनी पड़ेगी। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का नाम क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जी हां दोस्तों, एकदम रट्टा मार दीजिएगा। सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा का क्या नाम है? जो भी साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें। 50 नंबर की तैयारी है आपके लिए। प्रतिदिन रात 9:30 बजे e learning with Durgesh Facebook page और यूट्यूब पर लाइव चल रहा है। अब नहीं पढ़ेंगे तब कब पढ़ेंगे यार? सचिन तेंदुलकर, जी हां, सभी साथी फटाफट बताएं, गलत सही जरूर बताइए यार। ये जो राइट आंसर है, किस पर ताला लगाया जाए? जी हाँ, आप लोगों ने एकदम सही बताया, प्लेइंग इट माई वे, ये सचिन तेंदुलकर की है। ये पुस्तक कौन-कौन लिखा है ध्यान दीजिएगा, सचिन के साथ मिलकर एक व्यक्ति ने और लिखा है, क्या नाम है? बोरिया मजूमदार। लिख लीजिएगा, बोरिया मजूमदार।
दार के साथ मिलकर यह पुस्तक लिखी गई है, इसलिए पूछा जा सकता है यह सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा है प्लेइंग इट माई वे। ये प्रकाशित कब हुई थी पता है? ये प्रकाशित हुई थी 2014 में, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। रट्टा मारिए, ये सचिन के साथ बोरिया मजूमदार ने 2014 में प्रकाशित हुई थी सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा playing it my way is right answer. मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। भैया सिलेक्शन वाली क्लास है, आपकी नौकरी वाली क्लास है, दो प्रश्न आपसे पक्के हैं, वो पढ़िए जो परीक्षाओं में आते हैं, सरल वाला मत पढ़िए, ऐसे पढ़िए जो आपके लिए पहली बार आ रहा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सचिन तेंदुलकर द्वारा लिखी गई है? अब बताइए, आपको मैं एक प्रश्न पूछ रहा हूं, ट्रेन टू पाकिस्तान किसकी है, अनटोल्ड स्टोरी किसकी है, playing it my way, India of my dreams, ये तीनों पुस्तक किसके हैं? कमेंट करके बताइएगा। प्लेइंग इट माई वे ये किसकी रचना है? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे और बताएंगे। देखिए ये सचिन तेंदुलकर की रचना है playing it my way. Just ऊपर अभी हम हम लोगों ने पढ़ा था, उसके बारे में जाना था कि बोरिया मजुमदार के द्वारा लिखी गई यह भारतीय पूर्व क्रिकेट सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा है जो 2014 में प्रकाशित हुई थी। यह प्रकाशित कब हुई थी? 2014 में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, इतना घुसकर तो नहीं पूछेगा, लेकिन इतना मैं आपको पढ़ा दूंगा कि आपके बाहर नहीं आएगा। हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। इंडिया ऑफ माय ड्रीम किसकी रचना है, अनटोल्ड स्टोरी किसकी है, ट्रेन टू पाकिस्तान, ये सारे प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न आपके लिए डिस्प्ले पर, द व्हाइट कैंसल नामक पुस्तक किसने लिखी? फटाफट कमेंट करिए। जी हाँ दोस्तों, ये जौनपुर जनपद से क्लास चल रही है, ऑनलाइन क्लास या नोट्स से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, हो सकता है यहाँ से आपको कुछ मदद मिल जाए। ठीक है, e learning with durgesh का ऑफिस का नंबर है और ये क्लास साढ़े नौ बजे बिल्कुल फ्री चलती है, निःशुल्क क्लास है आपके लिए। फटाफट कमेंट करिए, द व्हाइट कैंसल किसकी पुस्तक रचना है? सभी साथी बताइए। देखिए एक उपन्यास है, ये किसकी उपन्यास है? ध्यान दीजिएगा, ओरहन पामुक इज राइट आंसर। जी हाँ, ये तुर्की के एक उपन्यासकार हैं, ये तुर्की के उपन्यासकार ओरहन पामुक हैं। अब्दुल कलाम नहीं है, विक्रम सेठ नहीं, आर के नारायण नहीं। देखिए इनकी भी रचना हम लोगों ने पढ़ ली, इनकी भी रचना पढ़ ली थी, ये दोनों हुए नहीं, विक्रम सेठ है नहीं, तो Orhan Pamuk is right answer. जी हाँ, इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, हो सके तो आप इसे अपने पास नोट डाउन कर लीजिएगा। हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से द साइंस ऑफ भरतनाट्यम बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर आप एक सीरियस स्टूडेंट होंगे और सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे होंगे, आपने देखा होगा यह प्रश्न कितना ही यूनिक है। सभी साथी फटाफट बताएं द साइंस ऑफ भरतनाट्यम। सभी साथी फटाफट कमेंट करें किसकी रचना है। सभी साथी फटाफट कमेंट करें जो भी लाइव देख रहे हैं, सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं।
यार बताइए आप लोग गजब हैं यार, इतना साथ नहीं दे सकते, लाइक करके वीडियो को शेयर कर दें, पैसा वैसा नहीं करता यार, बस ये होता है कि आप लोग कितना सपोर्ट कर रहे हैं। द साइंस ऑफ भरतनाट्यम किसकी रचना है? ये पुस्तक है, हाँ ये पुस्तक है। चलिए इस विकल्प को ताला लगाएंगे। Saroja Vaidyanathan is right answer. Saroja Vaidyanathan की रचना है द साइंस ऑफ भरतनाट्यम। तो जितने लोगों ने डी बताया था उनका जवाब सही है। डी बहुत कम लोगों ने बताया था। यामिनी कृष्णमूर्ति बता रही थी, ये आपका गलत है। इसका सही विकल्प चौथा सही विकल्प डी इसका राइट आंसर है। मैं आगे बढ़ रहा हूं, आप लोग ध्यान से पढ़िए। मैंने कहा ना यहां गलती हो जाए, अगर ये हुबहू परीक्षा में आ जाएगी तो मुझे नहीं लगता आप गलती करेंगे। अब यामिनी कृष्णमूर्ति, गीता चंद्र, राजा रेड्डी कभी नहीं लगाएंगे, अब सरोजा वैद्यनाथन ही लगाएंगे। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। नंबर do line पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। नंबर do लाई नामक पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए। नंबर्स do life नामक पुस्तक के लेखक कौन है? हमें हर बार बोलना जरूरी है, अगर आप जिसको पढ़ना है पढ़े, जिसको छोड़ना है छोड़कर जाए, क्योंकि मैं मेहनत करूं तो मैं उम्मीद करूंगा मेरी मेहनत का फल सभी साथी अभ्यर्थियों तक पहुंचे, ताकि आप भी जल्दी से सरकारी शिक्षक बने। जिनको सुनना है सुने, जिनको पढ़ना है पढ़े, क्योंकि अगर आपको सिलेक्शन लेना तब, वरना आप जा सकते हैं, बहुत सारे चैनल आपके सामने पड़े होंगे। नंबर्स do लाई नामक पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए। देखिए नंबर do लाई एक यूनिक प्रश्न है और ये एक क्रिकेटर की रचना है, तो इसलिए इस प्रश्न का जो ताला लगना है आकाश चोपड़ा पर लगना है। इसका उत्तर क्या होगा? Akash Chopra. Numbers do lie, यहां पे हेडीज का सही जवाब होगा। पहले पता नहीं था क्योंकि सिलेक्शन उससे मिलता है जो प्रश्न आपको नहीं आ रहा है, उन्हें अगर आप परीक्षा में सही करते हैं तभी आप सिलेक्शन के नजदीक पहुंचते हैं। सरल प्रश्नों सभी बच्चे कर लेंगे, लेकिन हमें महानता दिखानी है उन कड़े प्रश्नों को कर कर। एजलेस बॉडी टाइमलेस माइंड इस पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट जवाब दें। इसके Deepak Chopra is right answer. जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर, ठीक है, दीपक चोपड़ा इसका राइट आंसर है। जिन साथियों ने बी बताया था, बी पर ताला लगाया था, उनके जवाब सही हैं। Ageless body timeless mind Deepak Chopra. ठीक, हम आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने है, इंडिका नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करिए।
आ, सभी लोग फटाफट कमेंट करते रहे, जवाब दें। सभी साथी फटाफट कमेंट करते रहें। इन इंडिया का लेखक कौन है, बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? एकदम हलवा प्रश्न है ये, तो मुझे नहीं लगता किसी का गलत होगा। जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे होंगे सभी लोग इस प्रश्न का जवाब दे सकते हैं। यार बताइए, अब कोई मत कहिएगा आपको उत्तर नहीं। अब ये वो यूट्यूबर अन्य यूट्यूबर वाला प्रश्न है जो अन्य यूट्यूबर आपको पढ़ाते हैं। हाँ, मेगस्थनीज इज राइट आंसर है आपका। क्या होगा? मेगस्थनीज सी इस प्रश्न का राइट आंसर है। एकदम रटा रटाया प्रश्न है। मेगस्थनीज कहाँ का था, कमेंट करके भाई बताइएगा। मेगस्थनीज ने भारत के उस समय के, जो भारत है हमारा, यहाँ पे अगर हम देखें, देखिए माना ये हमारा भारत है, उस समय के भारत के तत्कालीन आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक व्यवस्था पर प्रकाश डाला था। इसलिए आप सभी जो साथी लाइव देख रहे हैं वो ये बताएंगे मेगस्थनीज कहां से आया है। सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएंगे मेगस्थनीज कहां से आया है। ठीक है, सभी साथी फटाफट कमेंट करके मेगस्थनीज कहां से आया था। जो भी वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करें। जो भी साथी फटाफट कमेंट करें कहां से आया था। तो ये भारत को उस समय की दशा का वर्णन किया गया था। हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपके लिए उपन्यास द गाइड. एकदम यूनिक प्रश्न है जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। द गाइड की रचना किसने की थी? फटाफट कमेंट करिए। द गाइड किसने लिखा था? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, द गाइड किसने लिखा था। यार आप लोग जवाब देना चाहिए, गलत या सही। अगर सिलेक्शन लेना, सरकारी नौकरी करना है आपको, और इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। द गाइड किसने लिखा था, किसकी रचना है द गाइड? बताइए, द गाइड किसकी रचना है? चेतन भगत, अरुंधति राय, सत्यजीत रे, आर के नारायण, किसकी रचना है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट जवाब दें। देखिए द गाइड आर के नारायण की एक प्रसिद्ध कृति है। इस वीडियो को आप कई बार देखिएगा जब तक सारे कॉन्सेप्ट आपके तैयार ना हो जाए। क्लास खत्म होने के बाद जो लोग लाइव देखेंगे जवाब भी देते रहेंगे और साथ ही साथ इसको नोट डाउन करते रहेंगे। आर के नारायण की है। बी पर उत्तर ताला लगाते हैं। जो भी नए साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वो लाल बटन को काला करके घंटा का बटन दबा दें। ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ, क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं, इसलिए हम लोग कठिन सवाल हल करेंगे, सबकी तरह सरल नहीं। इब्न बतूता मोरक्को को सही है। कौन सी आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई है? या देखिए आजकल का नया प्रश्न पूछा जाता है, कौन सा नहीं है, माने तीन है और एक नहीं है, तो जरा सा बताइए आप लोग कौन सा नहीं है जो आर के नारायण। अब देखिए यहां पे आप लोग दिमाग लगाएंगे तो तीन प्रश्न तैयार हो जाएगा।
ठीक है, यहाँ पे तीन प्रश्न आपके तैयार हो जाएंगे। कौन साहित्यिक रचना आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई थी? फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके बताइए। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें, आर के नारायण, आर के नारायण कौन द्वारा नहीं लिखी गई है? देखिए अभी हमने शुरुआत में बताया था मालगुडी डेज लिखी गई है, अभी ऊपर मैंने बताया the guide guide भी लिखी गई है, स्वामी एंड हिज फ्रेंड्स ये भी इनकी रचना है, लेकिन गार्डनर इनकी रचना नहीं है, इसलिए यह विकल्प आपका गलत है। गार्डनर जो है ये रविंद्रनाथ टैगोर की है। जी हाँ, ये रविंद्रनाथ टैगोर की रचना है। अगर ये पूछ देता है कि गार्डनर किसकी रचना है तो ये रविंद्रनाथ टैगोर का है, इसलिए ये प्रश्न आप लोग जानते रहिएगा। जो साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, गार्डनर से प्रश्न भविष्य में आ सकता है, ये पूछेगा कि गार्डनर किसकी रचना है, तो गार्डनर तो गार्डनर किसकी रचना है? ये रविंद्रनाथ टैगोर की एकदम महत्वपूर्ण है, जो बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। और हो सकता है खुदा न खास्ता जितना हम लोग पढ़ रहे हैं इसमें से हुबहू आपके परीक्षा में ही ना पूछ दे। हो सकता है, पूछ सकता है यार हुबहू आपकी परीक्षा में। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ, चाहे तो आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, यह आपकी इच्छा है। अगला है द मालगुडी डेज, ये अब मत कहिएगा गलत होगा, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए नेटवर्क प्रॉब्लम होने की वजह से वीडियो स्किप हो रही है, उसके लिए मैं माफी चाहता हूं। आपके यहां से प्रॉब्लम होगी, मेरा से एकदम साफ चल रहा है। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। The story of Malgudi days किसकी रचना है? सभी साथी बताएं, वीडियो में आवाज साफ आ रही, वीडियो साफ चल रहा है? हाँ, इस क्लास की लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, durgeshsir सर्च करिएगा, E-Learning with Durgesh पर जुड़िएगा, वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा जो अभी तक नहीं जुड़े हैं। ये जौनपुर जनपद से चलती है, बताइए फटाफट। ये फ्री क्लास है, साढ़े नौ बजे, नाइन थर्टी पे। द मालगुडी ये भी बताया, R K Narayan is right answer, R K Narayan इसका सही जवाब होगा। R K Narayan, the story of Malgudis, ठीक है, Swami and his friends guide इसकी प्रमुख रचना है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही बहुत बिकने वाली पुस्तक द रोड अहेड की रचनाकार कौन है? फटाफट कमेंट करिए, द रोड अहेड लेखक कौन है? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके जवाब देंगे। द रोड अहेड का लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए जो इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। चलिए सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी जवाब दीजिएगा। देखिए वीडियो साफ आ रहा है नहीं, कोई वीडियो में प्रॉब्लम आ रही है, आवाज साफ आ रही नहीं, जरा कमेंट करके आप लोग बताते रहिएगा। बहुत बिकने वाली द रोड अहेड, बताइए सभी लोग।
चलिए आप लोग नहीं बताएंगे। इस प्रश्न का उत्तर होगा, देखिए इस प्रश्न का उत्तर होगा बिल गेट्स। एकदम राइट आंसर है, एकदम यूनिक प्रश्न है बिल गेट्स। जी हाँ ठीक, बिल गेट्स, हाँ एकदम राइट आंसर है। ये प्रश्न पूछ सकता है आपकी परीक्षा में, इसलिए इसको रट्टा मारिएगा। यार आप लोग संख्या नहीं बढ़ाएंगे, साढ़े नौ बजे लाइव आ रहा है तो संख्या बल नहीं बढ़ाएंगे आप लोग। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए है, भारतीय मूल के उस लेखक का नाम क्या है जिसने उपन्यास द इनहेरिटेंस ऑफ लांस को मैन बुकर पुरस्कार मिला? अगर वीडियो साफ नहीं है तो बाद में भी देख सकते हैं आप लोग, फटाफट कमेंट करिए। द इनहेरिटेंस ऑफ लांस को मैन बुकर पुरस्कार मिला, फटाफट कमेंट करिए जो लाइव देख रहे हैं वीडियो को। सभी साथी फटाफट कमेंट करें जो भी वीडियो को लाइव देख रहे हैं। द इनहेरिटेंस ऑफ लांस को मैन बुकर पुरस्कार मिला, किसकी रचना है बताइए? जी हाँ दोस्तों, सभी साथी जवाब दीजिएगा, गलत या सही जवाब। किरण देसाई इसका राइट आंसर है। जो भी वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट जरूर कमेंट करिएगा। Kiran Desai, the inheritance of Lance Kiran Desai की एक प्रमुख रचना है। ये केवीएस, डीएसएसबी शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा, प्राइमरी अपर प्राइमरी दोनों के लिए महत्वपूर्ण क्लास है आपकी। विविध में जी हाँ प्रमुख पुस्तकें और रचना। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जोड़े का मिलान गलत ढंग से किया गया है? क्या सवाल है आपका। अगर आप इस प्रश्न का जवाब नहीं दे पाएंगे तो हमारा पढ़ाना बेकार है। जी हां दोस्तों, अब इस प्रश्न को मैं कौन सा विकल्प जोड़ा गलत ढंग से मिलाया गया है, माने कौन सा गलत है। तीन सही है, एक गलत है। तो जो लाइव देख रहे हैं कमेंट करके बताएं कौन सा जोड़ा गलत है, फटाफट कमेंट करके। दस सेकंड है आपके पास, कौन से विकल्प को ताला लगाया जाए? प्लेटो गणतंत्र मोस्ट इंपॉर्टेंट, रट्टा मार दीजिए। अरस्तु राजनीति, रट्टा मार दीजिएगा। हिंद स्वराज महात्मा गांधी, ठीक, कौन है? महात्मा गांधी, क्लियर। अब फिर पूछा है कार्ल मार्क्स दास कैपिटल। अब आप बताइए कमेंट करके कौन सा इसमें से गलत है, कौन सा इस प्रश्न का गलत है? जो गलत है वही सही है, ये गलत है आपका, और जो गलत है वही सही है, क्योंकि यहाँ पे गलत पूछा, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सी। इस प्रश्न का उत्तर तीसरा। तो जितने लोगों ने बताया मैंने आपको बताया। अब सोचिए, अब यहाँ पे चार प्रश्न आपके तैयार हो गए। पहला कि गणतंत्र किसकी रचना है? सर प्लेटो की है। राजनीति किसकी है? अरस्तु की है। हिंद स्वराज किसकी है? महात्मा गांधी की है। कार्ल मार्क्स दास कैपिटल क्या है? कार्ल मार्क्स है। तो ऐसे रचना आपके तैयार हो जा रहे हैं।
सभी साथी लाइव अगर आपकी संख्या और अच्छी होगी तो भैया हम और अच्छे क्लास बढ़ाएंगे, अन्य चीजों की भी क्लास जोड़ेंगे, साइंस भी जोड़ी जाएगी, मैथ भी जोड़ी जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको संख्या बल बढ़ानी पड़ेगी। आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू ने नहीं लिखी? एकदम इंपॉर्टेंट, एकदम हलवा। जी हां दोस्तों, एकदम हलवा प्रश्न है। कौन सी पुस्तक नेहरू जी की नहीं है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें जो भी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। ये सिलेक्शन वाली क्लास प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे E-Learning with Durgesh पर फ्री आपके लिए चलती है, ताकि निःशुल्क शिक्षा से देश हित राष्ट्र हित में कुछ सेवा हो और आप भी सरकारी शिक्षक बने और आप अपना बेहतर दें। इसके लिए लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। सभी साथी durgeshsir सर्च करके E-Learning with Durgesh पे जुड़ जाइएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Instagram, Twitter, YouTube, e learning with Durgesh, फटाफट कमेंट करिए। देखिए, डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी रचना है? नेहरू की, रट्टा मार दीजिए। Glimpses of world history Nehru की। एन ऑटोबायोग्राफी इनकी है। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ ये किसकी रचना है? ये महात्मा गांधी की है। किसकी? महात्मा गांधी की रचना है। जी हाँ दोस्तों, ये इनकी आत्मकथा है, इनकी बायोग्राफी है, इसलिए यह गलत है और जो गलत है वही सही है। क्योंकि इस प्रश्न का उत्तर कौन सा ताला है? ए पर ताला लगाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ए इसका सही जवाब है। तो जितने साथी शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे थे फटाफट विकल्प को शेयर करें वीडियो को। सभी साथी अब बताइए आपके कितने प्रश्न तैयार हो गए कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? नेहरू जी हैं। Glimpses of world history Nehru ji हैं। An autobiography Nehru ji. My experiment with truth Mahatma Gandhi ji right answer. तो जो गलत है वही सही है, क्योंकि नहीं पूछा है। ट्रेंडिंग प्रश्न है आपके। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। क्या आप सब तैयार हैं? क्या आप सब साथ देने के लिए तत्पर हैं? तो भैया वीडियो को शेयर करिए, खूब घुमा कीजिए, दौड़ा दीजिए पूरे प्रदेश में जिस ग्रुप से हैं। आगे बढ़ अगले प्रश्न की तरफ। The mystery of utmost happiness किसकी रचना है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट कमेंट करें जो भी लाइव देख रहे हैं। The ministry of utmost happiness किसकी रचना है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, जितने लोग सरकारी शिक्षक बनना चाह रहे हैं सभी साथी जवाब दें। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। The ministry of utmost happiness किसकी रचना है? यह 2017 में प्रकाशित हुई थी। इस प्रश्न का उत्तर डी अनुवृत्ति रहा है। यह प्रकाशित कब हुई थी? 2017 में। इसलिए पूछा जा सकता है विविध में पुस्तक में, क्योंकि विविध से दो प्रश्न यहां से फिक्स आएंगे अगर आप लोग रेगुलर क्लास को पढ़ रहे हैं। अभी तो आज एक पार्ट होगा, कल इसका दूसरा पार्ट भी हम लोग पढ़ेंगे। आज लेखक को पढ़ेंगे, कल लेखक और पुस्तकों को दोबारा पढ़ेंगे। हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। अनएक्सटम्डम अर्थ नामक पुस्तक लेखक या लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए। जुम्मा लहड़ी, अविनाश चंद्र, नरेंद्र नाथ बोहरा, एच एल दत्तू, सभी लोग फटाफट कमेंट करें। अनएक्मस्टर्ड अर्थ का नामक पुस्तक लेखक लेखक कौन है? बताइए सभी लोग।
फटाफट कमेंट करिए। अगर आप इस वीडियो में लाइव अभी तक बने हैं तो मालिक आपको प्रश्न का जवाब भी देना चाहिए, प्रश्न को हल भी करना चाहिए, लोगों तक पहुंचाना भी चाहिए। लेकिन जो भी करिए जल्दी करिए, क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। और अब रेस के घोड़े हैं। इसका आंसर होगा, जी हाँ, लघु कथा है, ये है झुम्मा लहड़ी, जे राइट आंसर। बी पर ताला लगाइए। जी हाँ दोस्तों, बी इसका राइट आंसर है, बी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, अरुंधति राय की किसकी पुस्तक रचना की है बताइए आप लोग। अरुंधति राय अभी ऊपर हम लोगों ने पढ़ा था और शुरुआत में हम लोगों ने पढ़ा था, जब इस वीडियो को स्टार्ट हुई थी तब मैंने आपको बताई थी। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। अन्य विषयों क्लास e-Learning with Durgesh पर उपलब्ध है, उसके लिए आप जुड़ सकते हैं six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके। हफ्ते में दो दिन आपकी करंट की क्लास चलेगी। जी हाँ, करंट अफेयर हफ्ते में दो दिन की मास्टर क्लास चलेगी। तो साथी दोस्तों तैयार रहिएगा। देखिए, अरुंधति राय की पुस्तक थी the algebra of infinite justice, ये मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था, प्रश्न की शुरुआत में मैंने ये पढ़ाया था। जी हाँ, मैं आगे बढ़ रहा हूं। हाफ ए लाइव भी मैंने पढ़ाया था, अगर आप लोग वीडियो को लाइव देख रहे होंगे तो आपको याद होगा। ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अरुंधति राय की प्रमुख पुस्तक क्या है, कमेंट करके जवाब दीजिएगा। लाइव अगर आप देख रहे हैं तो फटाफट कमेंट करिएगा। जो लाइव देख रहे हैं वीडियो को, सभी साथी, सभी साथी, सभी साथी, सभी साथी फटाफट कमेंट करिएगा। इस इस पुस्तक के लिए इन्हें बुकर पुरस्कार भी मिला था। ठीक है, इसके लिए उन्हें कौन सा मिला था? बुकर पुरस्कार भी मिला था। God of small thing, D इसका राइट आंसर है, ताला डी पर लगाएंगे। God of small things is a right answer, इसलिए ताला किस पर लगेगा? डी पर लगेगा। प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे अलार्म लगा लीजिए अपने मोबाइल में अगर आपको सिलेक्शन लेना है। ठीक है, हम आगे बढ़ रहे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने दिख रहा है डिस्प्ले पे, पुस्तक my experiment with truth, my experiment with truth के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए, जल्दी वीडियो को लाइव देख रहे हैं, फटाफट कमेंट करिए।
बताइए फटाफट कमेंट करके। देखिए मैंने ऊपर पढ़ाया था, कौन है? मोहनदास करमचंद गांधी। मोहनदास करमचंद गांधी, महात्मा गांधी जी राइट आंसर। ठीक है, आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ। राज्य प्रतीक के फलक के नीचे देवनागरी लिपि में लिखा होता है सत्यमेव जयते, यह कहां से लिया गया है? एक आदर्श वाक्य है जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, जवाब देंगे। एकदम हलवा प्रश्न है, अब एकदम इससे सरल यही सारे प्रश्न यूट्यूबर पढ़ाते हैं, हम तो आपको थोड़े कड़े प्रश्न भी पढ़ा रहे हैं। ठीक है, बताइए। देखिए एकदम हलवा प्रश्न है यार। ठीक है, Mundaka Upanishad is right answer. Vidya माई कसम वीडियो को लाइक करने के बाद अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा, अपने फेसबुक पर, अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पर डालिएगा, अपने फेसबुक पे पोस्ट करिएगा, यूट्यूब पे, जहां भी आप शेयर जरूर करिएगा। हम आगे बढ़ रहे हैं, मुंडक उपनिषद। अगला प्रश्न है, the brief history of times नामक पुस्तक के लेखक कौन है? The brief history of time नामक पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा। देखिए अब क्लास खत्म होने का कगार पर, क्योंकि आप लोगों की संख्या बहुत कम हो रही है, संख्या शेयर नहीं कर रहे हैं, वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं। ठीक है, the brief history of times, यार लोगों को भला करिए, गरीब लोगों तक तो पहुंचाइए, सभी व्यक्तियों का शिक्षा का अधिकार है। देखिए ध्यान दीजिएगा, the brief history of time Stephen Hawkins की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। स्टीफन हॉकिंस रट्टा मार दीजिएगा, ये महान भौतिक शास्त्री थे, बहुत ही वैज्ञानिक थे। Stephen Hawking, a brief history of time, इनकी बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। ठीक है, रट्टा मार दीजिएगा। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जी हां दोस्तों, फटाफट कमेंट करिएगा, कौन से विकल्प को ताला लगाना है कमेंट करके बताइए। रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया, देखिए अन्य क्लासेज की लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, durgesh sir सर्च करके E-Learning with Durgesh पर जुड़े रहिएगा। साढ़े नौ बजे विविध और करंट क्लास की जो टाइमिंग और लिंक यहां पर उपलब्ध हो जाएगी। जल्दी आपको करंट अफेयर की मैराथन क्लास की मास्टर वीडियो मिलेगी। रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया, एक डिस्कवरी ऑफ इंडिया थी और ये रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया है। बताइए किसका है?
सभी साथी फटाफट कमेंट करें। जी हां, ऐसे प्रश्न ही परीक्षा में आजकल आते हैं। वो हलवा वाले प्रश्न सिलेक्शन नहीं मिलेगा आपको, मिलेगा प्रश्न ऐसे प्रश्नों से सिलेक्शन मिलेगा। सरकारी नौकरी करना चाह रहे हैं मालिक आप, तो सभी शिक्षक शिक्षिका जितने भी भावी हैं, इस प्रश्न का उत्तर है Meghnad Desai. Rediscovery of India Meghnad Desai है, लेकिन आप कमेंट करके बताइएगा डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक मेघनाथ देसाई हैं। ठीक है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है वो कमेंट करके बताइएगा। लेकिन यहां पे rediscovery of India Meghnad Desai is right answer. Discovery of India किसने लिखी है, अब जवाब दीजिएगा। सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइएगा। ठीक, देखिए डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो पुस्तक है इसमें सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर भारत, जब जिस समय भारत आजाद हुआ था उसके विकसित तक की सभी बातों को लिखा गया है। धर्म, जटिल अतीत, वैज्ञानिक दृष्टि से सभी भाषा चयनों का ध्यान दिया गया है। तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया 1994 में लिखी गई है। कब? 1944 में। जवाहरलाल नेहरू जी राइट आंसर। लेकिन रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया लग जाता तो मेघनाथ देसाई हो जाता, जो आपके परीक्षा के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण था। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। हाँ, क्लास खत्म होने वाला है क्योंकि आपकी संख्या ऐसे ही नदारद होती जा रही है। मैं कहूंगा शेयर करिए तो आप कहेंगे सर बार बार कहते हैं, क्योंकि यार जब मेहनत से पढ़ा रहा हूं तो मैं चाहूंगा ना लोगों तक जाए। जब मुझे मुझे ये पता है कि इस वीडियो से सिलेक्शन होगा तो मैं कहूंगा ही ना। अगले प्रश्न की तरफ, अगला प्रश्न आपके सामने है, मेंडरिंग पास्चर्स ऑफ मेमोरीज पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा, क्योंकि यह प्रश्न शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा में दो नंबर आपके आएंगे, दोनों नंबर फिक्स हैं। विविध से रचनाएं एवं पुस्तकें पूछे जाते हैं। मेंडरिंग पास्चर्स ऑफ मेमोरीज पुस्तक के लेखक कौन है? यह निःशुल्क क्लास आपके लिए e-learning with Durgesh पर उपलब्ध है। मैं एज ए गेस्ट फैकल्टी यहां पे पढ़ा रहा हूं। देखिए इस प्रश्न का उत्तर जो होगा Sona Narayan is a right answer. जी हां, Sona Narayan meandering pastures of memories Sona Narayan की सबसे प्रमुख कृति है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। ध्यान दीजिएगा, राधा कृष्णन में से किन पुस्तकों से संबंधित, एकदम इंपॉर्टेंट। अगर आपको एस राधा कृष्णन से प्रश्न आ जाएगा तो परीक्षा में गलत नहीं होना चाहिए, इसलिए आपको इस प्रश्न का जवाब जरूर देना होगा। सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे।
ध्यान से देखिएगा, यहां पर दो प्रश्न आपको है, आपको यह बताना है। देखिए एक भगवत गीता है, ये किसने लिखा है? ये वेद व्यास ने लिखा है। किसने? वेद व्यास ने। लेकिन द भगवत गीता किसने लिखा है? द भगवत गीता किसने लिखा है? ये जवाब कमेंट बॉक्स में देना है आपको, ठीक है। सभी साथी बताइए द भगवत गीता किसने लिखा है? तो द भगवत गीता, जी हां, राधा कृष्णन ने लिखा है। इसका मतलब ये गलत हो गया। कॉन्क्वेस्ट ऑफ लाइफ ये किसकी है? एडम लुकेंस की है। ये रचना किसकी है? ये है एडम लुकेंस की है, तो ये भी गलत। An idealist view of life ये सही है। हिंदू व्यू ऑफ लाइफ ये भी सही है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? एक और चार। अब सोचिए कितना महत्वपूर्ण तथ्य आप लोगों ने पढ़ा। जी हां, आपने कितनी महत्वपूर्ण जातें पढ़ी। द भगवत गीता किसकी है? राधा कृष्णन की है, लेकिन भगवत गीता है वेद व्यास की, ठीक। फिर पढ़ा conquest of life Adam Lukens की है, लुकेंस की है, लेकिन हिंदू व्यू ऑफ लाइफ। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर चौथा होगा, एक और चार, डी इसका राइट आंसर होगा। समझ में आया आप लोग को कितना माइनर अंतर था? आपने दो बड़े प्रश्न तैयार किए होंगे। मैं उम्मीद करता हूं जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं इसके पहले ऐसे प्रश्न नहीं पढ़े होंगे। The Bhagavad Gita S Radhakrishnan, Bhagavad Gita Ved Vyas. Clear हुआ कि नहीं? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। अप्रैल तक होगा उमा जी, अप्रैल तक होगा। अगला प्रश्न है, मैं आगे बढ़ रहा हूं, क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट, कोई डाउट? चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? जो वीडियो को लाइव देख रहे हैं, अगर आप इतनी मदद करना चाहते हैं, अगर आप लोग लग रहा है ये सीरीज काफी बेहतर है, तो बस इतना करिएगा, लोगों तक वीडियो को पहुंचाइएगा, लाइक करने के बाद शेयर जरूर करिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है। यही हमारी गुरु दक्षिणा होगी, क्योंकि निःशुल्क क्लास देश हित में राष्ट्र हित में है आपके लिए। लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? चलिए आप नहीं बताएंगे तो श्री अरविंद इसका राइट आंसर है, ठीक है। ठीक, इस प्रश्न का उत्तर डी सही है, लाइफ डिवाइन श्री अरविंद की है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है। ये Facebook page e learning with Durgesh, YouTube पे दोनों पे लाइव चल रहा है साढ़े नौ बजे से। A bend in the river, a bend in the river लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए। A bend in the river, बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। देखिए बी एस नायपाल इसका सही जवाब होगा। क्या होगा? B S Naipaul. आज ऐसे प्रश्न पढ़िए जो थोड़े कड़े प्रश्न होते हैं। सरल प्रश्न यार सभी यूट्यूबर कराएंगे, सभी किताबों मिल जाता। हमें ऐसे प्रश्न पढ़ना चाहिए जो परीक्षा में आए और आपसे गलत हो जाए। इसलिए प्रश्न का उत्तर क्या होगा? A, B S Naipaul. अब इसमें है वी एस नायपाल ने कौन सी पुस्तक लिखी है, बताइए कमेंट करके। बी एस नायपाल ने कौन सी पुस्तक लिखी है, बताइए फटाफट कमेंट करके। देखिए यहां पर a house for mister Biswas, a house for mister Biswas इसका राइट आंसर है। क्लियर हुआ? A house for mister Biswas, clear. चलिए मैं आगे बढ़ रहा हूं। The strange of Florence किसने लिखी है? हमेशा कड़े सवाल पढ़ा करिए जो आपको परीक्षा में आए तो गलत हो जाए। यहां पढ़िए ताकि दोबारा गलत ना हो। जी कल्पना जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि सभी को मिठाई खिलाने जाएंगे आप, हमें भी इंतजार रहेगा। The strange of Florence किसने लिखी है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें, काफी महत्वपूर्ण है यार, एकदम चर्चित पुस्तक है। चलिए अगर आप नहीं बताएंगे तो मैं फटाफट खत्म करूंगा। यह है सलमान रश्दी की है। किसकी है? सलमान रश्दी की एक प्रमुख रचना है जो आपकी परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो भैया जल्दी से,
बुढ़ऊ भैंसा
ठीक, सी इस प्रश्न का राइट आंसर है।
बुढ़ऊ भैया
लज्जा पुस्तक का लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा। लज्जा पुस्तक का लेखक कौन है? कमेंट करिए फटाफट कमेंट करके। लज्जा पुस्तक के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करिए। लज्जा पुस्तक लेखक कौन है
रोटी खाई नहीं बनाए बनाए खाई पूरेला फेंका इतना कम बनाई अब बताओ।
बताइए। देखिए बांग्लादेश की लेखिका हैं तस्मीना नसरीन। तस्मीना नसरीन एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तस्मीना, तस्लीमा नसरीन, लज्जा पुस्तक इनकी काफी महत्वपूर्ण कृति है, बांग्लादेश की लेखिका है, बहुत प्रसिद्ध है। ठीक है, हम आगे बढ़े अगले प्रश्न की तरफ।
पुस्तक मिडनाइट्स चिल्ड्रन किसने लिखी है? पुस्तक मिडनाइट्स चिल्ड्रन किसने लिखी है? फटाफट कमेंट करिएगा, पुस्तक मिडनाइट्स चिल्ड्रन किसने लिखी है? सभी लोग फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा, durgeshsir सर्च करके E-Learning with Durgesh पर जुड़ेंगे। Facebook page, Instagram, Twitter, YouTube e learning with Durgesh है। निःशुल्क क्लास, निःशुल्क पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाएगी। साढ़े नौ बजे अलार्म लगा लीजिए अपने मोबाइल में। देखिए, मिडनाइट चिल्ड्रन सलमान रश्दी की एक प्रसिद्ध रचना है, ठीक है। जबकि इनकी पहली रचना देखा जाए सलमान रश्दी की तो क्या था? ग्राइमस था। इनकी पहली रचना अगर देखें तो ग्राइमस था, ठीक है जी हाँ। ये कब आई थी? 1975 में थी। लेकिन मिडनाइट चिल्ड्रेन ये आई थी 1981 में। ये इनकी दूसरी रचना थी, ये इनकी सेकेंड रचना थी, ठीक। इनकी रचना सेम है, द सैटनिस वर्सेज है, द मूवर्स लास्ट साई है, ठीक। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके बीच है, सलमान रश्दी, सलमान रश्दी की रचनाओं में प्रथम रचना कौन है? फटाफट कमेंट करिएगा, सलमान रश्दी की प्रथम रचना कौन सी है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए, हमने बताया इनकी जो प्रथम रचना पहला था वो क्या था? ग्राइमस था, ग्राइमस था। कब? 1975 में आई थी। फिर मिडनाइट इनकी दूसरी रचना थी, ये 1981 में आई। इसके बाद सेम देखा जाए तो 1983 में है, 1983 में है। सेटलिल वर्सेज इनका था 1988 में था। द मूवर्स लास्ट ये 1995 में है। अब इसमें बताना इसमें कौन सा प्रथम है, तो इस प्रश्न के आधार पे अगर आप देखेंगे तो इसका उत्तर बी आपको मिलेगा। इस प्रकार आज की सीरीज यहां पर हम लोग खत्म करते हैं। अगर ऑनलाइन के संबंध में कोई भी जानकारी चाहिए तो ये E-Learning with Durgesh के ऑफिस का नंबर है, यहाँ पर आप व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास नोट संबंधित जानकारी ले सकते हैं। ये क्लास जौनपुर जनपद से संचालित की जा रही है मेरे द्वारा, जो पूरी तरह से निःशुल्क है राष्ट्रहित में, देश हित के लिए। और इस सभी की लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलती है, durgeshsir सर्च करके E-Learning with Durgesh पर। ये क्लास पूरी तरह से आपको फ्री चलती है रात साढ़े नौ बजे E-Learning with Durgesh पर। आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो आप हमें इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। durgeshsir मेरा इंस्टा है, फेसबुक व्हाट्सएप, जहां भी आप जुड़े हैं, क्योंकि आपका उद्देश्य सिलेक्शन लेना है और हम चाहते हैं आप भी सिलेक्शन लें, क्योंकि हम आपकी दो दो प्रश्न तैयार कराते चलेंगे तो 75 दिन में हम 150 नंबर की एक सीरीज तैयार कर लेंगे और आपकी नौकरी पक्की हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि हम डेली आपकी क्लास इस तरह लेकर आए तो आपसे निवेदन है कि संख्या बल बढ़ाइए और उसके लिए आप इस वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिए, लाइक करिएगा, ये आपकी जिम्मेवारी है, क्योंकि मैं मेहनत कर रहा हूँ। अगर आपको लग रहा है कि नहीं वास्तव में वही चीज़ें पढ़ा रहा हूँ जो मुझे आपको चाहिए, जी आप जरूर टीचर बनेंगे और आप सबके आशीर्वाद से हमें भी टीचर बनने का सौभाग्य मिल गया। इसलिए मैं आपको हमेशा राष्ट्र हित में, देश हित में आपको निःशुल्क शिक्षा देता हूँ। मैं ये चाहूँगा आप भी एक सरकारी शिक्षक बने और आप भी अपना बेहतर दें। ठीक ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। पढ़ते रहिएगा क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं और भर्ती पूछने वाले सिलेक्शन नहीं ले पाते, इसलिए भर्ती मत पूछिए, अपनी तैयारी को ध्यान दीजिए, अपनी तैयारी पर फोकस करिएगा। कोई आपके मन में प्रश्न हो, कोई डाउट हो तो फटाफट कमेंट करके पूछ सकते हैं। डेली साढ़े नौ बजे आप लोग लाइव आइए, मेरा निवेदन आपसे है। अगर आप वीडियो को अंत तक देखते हैं, अपने मित्रों को बताइए, अपने साथियों को बताइए, अपने व्हाट्सएप की स्टेटस पर डालिए, साढ़े नौ बजे आ रहा है, साढ़े नौ बजे के लिए एकदम तैयार रहिए। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का और ईश्वर करे आप लोग दिन रात आगे बढ़ते रहें। बाय बाय, धन्यवाद आप सभी का। चलिए जो नोट्स करते हैं उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। रिवीजन करेंगे क्योंकि रिवीजन नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे और रिवीजन ही सिलेक्शन की सबसे बड़ी रीढ़ की हड्डी है। अन्य क्लास के लिए टेलीग्राम पे जुड़े रहेंगे, तब सभी चीजें आपको मिलती रहेंगी। धीरे धीरे चलिए, रेस के घोड़े हैं आप लोग। ठीक, बाय बाय, चलते हैं तब। शेयर जरूर करिएगा, जरूर से, विद्या माई का समय, लाइक करने के बाद जरूर शेयर करिएगा और जौनपुर जनपद में आइएगा, मिलकर जाइएगा।